हेलो गाइज मैं हूँ निलेश एंड वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल सो आज किस वीडियो में हम क्रिएट करने वाले हैं एक आइसो टॉप इमेज गैलरी या इसको फिल्टर गैलरी भी बॉल सकते हैं तो चलिए देखते हैं यहां पे हमारी इमिज गैलरी है और जैसे मैं करता हूँ वैद डोल अप्रमेनट पर उपन कम टॉप डिखाए देंगी SEO से related जो है वो दिखाए देगी Graphics पे क्लिक करेंगे तो Graphics से related आपको images दिखाए देगी So आज किस वीडियो में हम ये Filter Gallery Create करना सिखने वाले है अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो यार लाइक और शेयर जरूर करिएगा So guys यहाँ पर हमने Simple सा HTML का structure बना रखा है साथ में जो हमारी CSS वाली फाइल है iso.css इसको हमने link कर रखा है तो यह हमारी CSS वाली फाइल है और यह हमारी HTML की फाइल है तो चलिए HTML वाली फाइल में करते हैं Coding Start सबसे पहले एक div create करते हैं और उसकी class set कर देंगे यहाँ पर हम container अब container के अंदर हम एक div create करते हैं और class set कर देंगे उसकी क्योंकि उसके अंदर हमारे menus होने वाले है menu create कर लेते हम एक unordered list से और उसमें create करते हैं list item और चलिए यहाँ पर मैं class set कर दूँगा first वाले की active यहाँ पर साथ में add करेंगे data filter और data filter यहाँ पर apply कर देंगे star star यहाँ पर all के लिए होता है और first वाला जो menu होगा हमारा वो all हो जाएगा second equal list item create करते हैं और चलिए उसमें apply करते हैं data filter चलिए उसकी class set कर देते हैं web और यहाँ पर title लगा देते हैं same as it is क्या कर लेते हैं इसी को copy कर लेते हैं then करते हैं paste SEO के बाद again एक और list item create कर लेते हैं और चलिए इसकी class set कर देंगे यहाँ पर हमने menus create कर लिए हैं जैसा कि आपको यहाँ पर यह वाले दिखाए दे रहा हैं अभी मैं इसका output नहीं दिखाऊंगा आपको पहले चलिए images को भी set कर लिए हैं यहाँ पर इस दिव के बाद में देखें जो portfolio menu वाला div है इसके बाद में इक और div create करते हैं और उसकी हम class यहाँ पर set कर देंगे portfolio items इसके अंदर create करते हैं div और class set कर देंगे यहाँ पर इसके अंदर जो हमारे item होंगे वह और first वाला जो item है वो web से related होगा क्योंकि हमने यहाँ पर देखे data filter में apply किया है class web तो जो web development से related image है उसको हम यहाँ पर set कर लेते हैं img चली यहाँ पर width set कर देते हैं 100 height भी set कर देते हैं 100 अब देखे एक image हमने set करी है इसी को चलिए complete do को करते हैं copy and then नीचे कर लेते हैं paste तो यह second वाला हो जाएगा आपका SEO के लिए तो यह SEO के लिए हो गया again एक बार और paste करते हैं चलिए और यहाँ पर change तो एक टू कर देंगे यहाँ पर image कर देंगे A3 और third वाला हो जाएगा graphics के लिए तो इसमें class apply कर देंगे graphics यहाँ पर देखिए हमने 3 images create करी है तीनों अलग-अलग div के लिए menus के लिए अब इन तीनों को complete कर लेते हैं यहाँ से copy and then नीचे कर लेते हैं इस टेव के बाद में पेस्ट तो टोटल हमारे पास 6 हो गए हैं images में कर लेता हूं चेंज तो ए 3 तक आ चुका है image कर देंगे A4 and then कर देंगे A5 and इसको कर देंगे A6 चलिए SEO में हम 3 image अप्लाई कर दे इसको copy करते हैं और चलिए यहीं पर कर लेते हैं अगेन पेस्ट और image कर देंगे A7 चलिए अब देखते हैं इसका output copy file पात कर लेते हैं ब्राउजर में आते हैं और next tab के अंदर करते हैं paste सो यह देखें यहां पर हमारी जो images हैं और menus है आपको यहां पर दिखाई दे रहे हैं यह देखें अब इनको हमें style करना है सबसे पहले style करेंगे हमारे body tag को तो चलिए background apply कर देते हैं और जो text का color है उसको कर देंगे हम यहां पर white save करते हैं आते हैं ब्राउजर पे और करते हैं refresh यह देखें इतना हमने कर लिया है अब चलिए जो हमारा container class है उसको style करते हैं यहां पर देखें जो हमारी class है container इसको करते हैं copy css वाली फाइल में आते हैं और यहां पर dot के साथ करते हैं paste then करते हैं इसको style container की width set कर देंगे हम यहां पर 90% की और चलिए margin इसमें set करेंग और left और right से set कर देंगे auto save refresh यह देखें आपको यहां पर यह दिखाई दे रहे हैं अब next देखें हमें किसको style करना है हमें style करना है हमारे container के बाद में portfolio menu को तो चलिए portfolio जो menu classes को copy कर लेना है css वाली फाइल में आते हैं और यहां पर dot के साथ करते हैं paste and then करते है style style हमें क्या refresh तो यह देखें बिल्कुल में जो हमारे menu जवो center में आ चुके हैं इसके बाद next में क्या करना है यहां पर देखें अब देखें portfolio menu के अंदर जो आपकी unordered list है उसके अंदर जो list item है उसको हमें style करना है तो चलिए यहां पर इसको copy करते हैं again css वाली फाइल में आते हैं और है नन ताकि जो bullets से वो remove हो जाए और display कर देना है हमें inline margin भी set कर देंगे top और bottom से कर देंगे 20 pixel आते ब्रावजर पर चलिए करते हैं refresh तो यह देखें हमारे menu यहां पर आ चुके हैं next हमें क्या करना है देखें next इसके अंदर हम apply करेंगे powder और बाद में padding apply कर देंगे top और bottom से 10 pixel की left और right से 20 pixel की save refresh तो यह देखें यहां पर हमारे जो menu है वो बनके ready हो चुके हैं अब हमें hover effect create करना है और जो cursor है उसको set कर देना है pointer cursor कर देंगे pointer जो हमारी list item है इसके उपर hover effect create करना है इसको complete करते है copy and यहां करते है पेस्ट इसके उपर जब होगा hover जो आपका background color है वो तो हो जाए यह और यह text है उसका color रहे white save refresh यहां पर आपको background color change होके दिखाई दे रहा है अब next हमें क्या करना है देखिए next जो first वाला है जिसको हमने class active दिये इसका background color यही रहना चाहिए background हमेशा रहना चाहिए यह save करते है आत्यम browser पे और करते है refresh तो यह देखिए यहां पर जो first वाला link है उस पर always आपको background color दिखाई देगा तो हमने menus create कर लिये हैं अब हमें जो हमारा images वाला section है इसको style करना है और यहां पर देखिए जो हमारा next div है जिसकी class हमने सेट करिए portfolio item इसको copy कर लेते हैं CSS वाली file में आते हैं और यहां पर देखिए dot के साथ में करते हैं इसको paste चलिए मैं मैं इसको थोड़ा ऊपर कर लेता हूं scroll इसके हमें क्या कर देनी है वेड़ सेट कर देनी है 100% की and then हमें next क्या सेट करना है देखिए जो यह वाली class है इसके अंदर जो item class है ठीक है कर देनी है 250 पिक्सल और इनको कर देना है हमें flat left और यह images एक दूसरे से chip की ना रहें इसके लिए margin bottom set कर देते हैं यहां पे 10 पिक्सल का और margin right भी set कर देंगे हम 10 पिक्सल का save कर दें ब्राउजर पे और करते हैं refresh images आपकी काफी छोटी है और दूर-दूर दिखाई देंगे क्योंकि इसकी styling हमने HTML में पहले से कर दी थी इस मैंने यहां पर इसके लिए set किया था क्योंकि जो images वह काफी बड़ी थी तो अब आप क्या करोगे इनको यहां से remove कर दीजिएगा और remove नहीं करोगे तो भी अलग तरीका में आपको बताता हूं इनको सेट करने का बहुत ही simple है guys देखे इसके अंदर जो आपकी images है उनको हम एक line में style कर सकते हैं just हमें weight set कर देनी है 100% की और height भी set कर देनी है 100% इससे होगा क्या जितना आपके div की height और width है उतनी ही आपकी image की हो जाएगी तो चलिए करते हैं save आते हैं browser पे और करते हैं refresh और fact लिए आपकी images इतनी set हो चुकी है तो अब next हमें create करना है हमारा वो isotope filter वाला effect तो चलिए उसके लिए आते हैं Google में और search करते हैं सबसे पहल so यहां पर देखें आपको first link मिलेगी ISO top filter and sort magical layouts इस पर हमें आ जाना है आपको यह वाली website दिखाई देगी आप क्या कर सकते हो यहां से इसको download भी कर सकते हो या फिर आप क्या करोगे यहां से cdn link को copy cdn link easy रहता है guys तो यहां से क्या करेंगे cdn link को copy करेंगे editor में आएंगे और html वाली file में आने के बाद में सबसे last में body tag के पास में नीचे कर लेंगे हम paste next देखें again आना है browser में और इस बार हमें search करना है jquery cdn search करेंगे तो first link मिलेगी उस पर click कर देना है jquery की website पर आ जाएंगे और जो minified लिखा हुआ है इस पर हमें click करना है complete code को करते है copy editor मे आते हैं अब देखिए एक चीज में आपको बताता हूं जो आपने अभी script tag को paste किया है इसके ऊपर हमें वह jquery वाला cdn link paste कर देना है अगर आप इसको नीचे paste करोगे तो यह work नहीं करेगा guys तो इस बात का ध्यान रखेगा इतना कर लेते हैं save करते हैं अब देखिए again browser प बको कर लेना है copy editor में आते हैं और यहां पर नीचे करेंगे script tag को create और इस्कून के अंदर करनेंगे इसको paste अब यहां पर देखिए यहां पर जो class है हमें कुनसी apply करना है उप्लाइ करने हैं जो हमारे items एन तो हमारे item कौनसे विके नदर है यह देखिए portfolio items इस वाले dores chair के अंदर है सब कुछ तो क्या करेंगे इस यहां पे हम ग्रेड की जगह कर देंगे पॉर्टफोलियो आइटम स्जो भी हमारी क्लास है अब इसके बाद और वोच्वा मेेंच देखी हैंट औरो पाओने क्लास एंग प्राइट सब्सक्राइब वह थे रखे कर эк hen ओज यहांरे क्लास चैट के 주고 आइटम यहीं पर यहाँ टाइप किया है यहां पर हमें इसको टाइप कीन करहा है wa जहाब पर मैंने तीन लाइन लिखिए इन तीन लाइन का मीन कहा है जब देखिए आपकी class है portfolio मेन्यू और उसके अंदर जो आपकी unorder list है उस पर गोई क्लिक करेगा तो होगा क्या आपका एक function चलेगा और क्या होगा जब function चलेगा तो यहां से आपकी जो active class है वो रिमूफ हो एक्टिव क्लास अप्लाई करी थी जब यह फंक्शन चलेगा तो यहां से रिमूव होगी और जिस लिंक के उपर हम क्लिक करेंगे वहां पर क्या हो जाएगी एड हो जाएगी यह वाली क्लास चलिए मैं आउट्पुट भी दिखा देता हूं आपको अब जो इसको करते हैं र और अप्लाई हो गई अगेन और पर क्लिक करते हैं तो अप्लाई हो जाएगी यह जो मैंने तीन लाइन लिखी है उसका मीन अब आपको समझ में आ गया होगा की हो क्या रहा है अब नेक्स देखें हम क्या करते हैं अब यहां पर देखें मैंने क्या किया है एक वेरियेबल क सी ओ और ग्राफिक्स और एक था हमारा स्टार तो यह सारे हमारे डेटा फिल्टर सें जिसको मैंने किसमें स्टोर करवाया है सेलेक्टर के अंदर जैसा कि आपको यहां पे दिखाए दे रहा है जब हम किसी भी मेन्यू पे क्लिक करेंगे तो वह जो डेटा फिल्टर है जैसे वाले पे क्लिक करेंगे तो जो वाला data filter वो किसमें store हो जाएगा selector variable के अंदर जो आपके portfolio items है यहाँ पे देखें यह वाला जो div है portfolio item और filter apply हो जाएगा उस selector पे जो आपने select किया है और last में हमने नीचे लिख दिया return false तो यह छोटा सा code है guys I think आपको समझ में आ गया होगा save करते हैं आते हैं browser पे और चलिए करते हैं refresh so यह देखें जैसी करते हैं web development पे click तो जो data filter web था वो हमें दिखाई दे रहा है SEO पे करते हैं तो SEO वाला दिखाई दे रहा है graphics वाला था तो graphics का दिखाई दे रहा है और all पे click करेंगे तो सारे हमें दिखाई दे जाएंगे तो I think आपको यह समझ में आ गया होगा guys so अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो यार like and share जरूर करिएगा और अगर आप channel पे नए हो तो please यार subscribe जरूर कर दीजिएगा